अब नासा ने aliens के ऊपर सीरियसली एक बहुत तगड़ी रिसर्च शुरू कर दी है। नासा ने हाल ही में एक टीम बनाई है जो कि आसमान में उड़ने वाले और कई जगह पर दिखने वाले यूएफओस पर रिसर्च करेंगे।
Amazing!
हमारे earth का एटमॉस्फेयर बस एक एप्पल के ऊपर के छिलके जितना पतला है। जी हाँ, आप ऐसे समझ सकते हो जैसे हमारा earth एप्पल है तो एप्पल के बाहर का जितना पतला छिलका होता है उतना पतला earth का एटमॉस्फेयर है। पर हमें earth से देखने पर लगता है जैसे हमारा एटमॉस्फेयर कितना बड़ा है। आपको लगता होगा कि नेटवर्क बार अगर फुल है तो नेट फास्ट है और नहीं है तो उसका मतलब नेट स्लो है, लेकिन ऐसा नहीं है, बल्कि ये जो बार होता है ये तो आपके और सबसे पास के नेटवर्क टावर के बीच का डिस्टेंस बताता है। और जरूरी नहीं कि डिस्टेंस ज्यादा है तो आपका नेटवर्क स्लो होगा, ये आसपास के एनवायरनमेंट और कई सारी चीजों पर डिपेंड करता है। क्या आप अपने फोन को सेल से फुल चार्ज कर सकते हो? हो सकता है इसके बारे में आपने सोचा होगा, तो इसका सिंपल सा जवाब है नहीं। दरअसल आजकल की जो आने वाली बैटरी होती है उसमें ज्यादा से ज्यादा 1700 mAh या फिर 2000 mAh की पावर होती है। वही फोन की बात करें तो आज लगभग हर एक फोन में जो लिथियम बैटरी होती है उसमें फुल चार्ज करने के लिए कम से कम 4000 mAh की जरूरत पड़ती है। अब साइंस आपके दिमाग से ये बुरी यादें गायब कर सकता है। आजकल साइंटिस्ट एक ऐसी टेक्नोलॉजी के ऊपर काम कर रहे हैं जो कि आपके दिमाग से सारी बुरी आदतें या मेमोरी को हटा सकता है जो आप हटाना चाहते हैं। लेकिन इसी के साथ ये एक्सपेरिमेंट काफी खतरनाक भी साबित हो सकता है।
Amazing!
ये आपके लिए काफी फन टू यूज है। इस एप्लीकेशन को देखो, ये आसानी से कैसे भी क्यूब को सुलझा सकती है। बस आपको रूबिक्स क्यूब के सारे साइड्स का पिक कोड डालना है, फिर ये ऑटोमेटिकली आपको सोल्यूशन बता देगा। रोम के लोग अपने दांतों को यूरिन से धोते थे, वो भी इंसान के यूरिन से। इंसानी यूरिन को टूथपेस्ट में डाला जाता था। उनको लगता था ऐसे करने से उनके दांत ज्यादा साफ होंगे। इसे कहते हैं 1000 IQ। इस आदमी ने अपने ड्राइविंग लाइसेंस की फोटो खींचने से पहले शराब पी ली थी, ताकि अगर ये ड्रिंक एंड ड्राइव करता और पुलिस इसे पकड़ लेती तो ड्राइविंग लाइसेंस में देखकर ये बिल्कुल नॉर्मल लगेगा, क्योंकि इस फोटो में भी ये नशे में है। टोक्यो ओलंपिक में जापान मेडल के नाम पर कचरा दे रही है। दरअसल टोक्यो ओलंपिक में जितने भी मेडल्स बनाए जाते हैं सबके सब जापान की सरकार बनाती है और इसे बनाने के लिए वो सारे रिसाइकल पार्ट्स का इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि मोबाइल के अंदर का कॉपर और ऐसे कई सारे रिसाइकल टेक्निकल पार्ट्स।
Amazing!
अगर मैं आपको कहूँ कि एक ऐसी भी पत्ती है जिसके ऊपर आप खड़े हो सकते हो और वो आपका वजन भी संभाल लेगी, तो क्या आप मुझ पर यकीन करोगे? यह है इस दुनिया की सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट लीव। इसका नाम है विक्टोरिया वाटर लिली और ये अपने ऊपर 60 से 80 किलो जितना वेट उठा सकते हैं, यानी एक आदमी को भी।
ताइवान में एक बहुत ही अजीब रूल है, बट यहाँ के लोग इसे बहुत ही ज्यादा मानते हैं। ताइवान में अगर कोई आदमी मर जाता है तो फिर उसके फैमिली वाले फेक नोट्स जलाते हैं ताकि उस आदमी को हेवन में जाके कभी पैसों की कमी ना हो। ताइवान में माना जाता है कि आदमी मर के हेवन की दुनिया में जाता है जहाँ पे वो लाइफ गुजारता है और वहाँ भी पैसे होते हैं। नॉर्थ कोरिया, यहाँ पे पैदा होना नर्क से कम नहीं। यहाँ कई बुरे से बुरे रूल्स हैं और यहाँ पे एंटरटेनमेंट के लिए कुछ भी नहीं है। No WhatsApp, no YouTube, no Facebook, कुछ भी नहीं। बस 28 वेबसाइट है जहाँ आप विजिट कर सकते हो और उसमें से आधी किम जॉन के बारे में है और बाकी नॉर्मल पब्लिक के लिए नहीं है, बस गवर्नमेंट के चीफ्स के लिए है। दोस्तों एक बार एक रिपोर्ट में पाया गया कि ये जो छोटे छोटे कॉकरोच होते हैं ना, अगर वो किसी तरह गलती से भी हम ह्यूमन से टच हो जाते हैं या फिर किसी तरह कांटेक्ट में आ जाते हैं, तब ये कॉकरोच अपनी बॉडी को पूरी तरह से क्लीन करने की कोशिश करते हैं कोई सेफ प्लेस ढूंढकर, क्योंकि इनको लगता है कि ह्यूमन से टच होने के बाद इनकी बॉडी गंदी हो जाती है। नॉर्थ कोरिया मेनली फेमस है उनके किम जोंग की वजह से, पर क्या आपको पता है नॉर्थ कोरिया कितने रुपए के मिनरल के ऊपर बैठा है? तो वो अमाउंट है 7 to 9 trillion US dollars. हाँ, आपने सही सुना, पर इसमें से एक भी रुपया ये यूज नहीं कर सकता क्योंकि ये टेक्नोलॉजी और साइंस में उतने आगे नहीं है जिससे कि ये वो मिनरल्स खोज निकाले। फेसबुक के एक एम्प्लॉय ने 12 साल के लिए एक क्रूज शिप का अपार्टमेंट बुक कर लिया है। इसके लिए इसे 2.4 करोड़ देने पड़े, लेकिन अभी ये अपनी जिंदगी 12 साल मस्त क्रूज शिप में काट सकता है और इसने ऐसा किया ताकि डिस्टर्बेंस से दूर जाकर काम कर सके।
Amazing!
Violet Jessop नाम की जो औरत है, ये तीनों शिप यानी टाइटैनिक, ओलंपिक और ब्रिटानिक की शिप नर्स रह चुकी है और ये तीनों शिप में सरवाइव कर गई क्योंकि वो तीनों शिप जो थे वो डूब गए थे। तो बात ये है कि ये काफी ज्यादा लकी थी जो ये तीनों शिप में बच गई थी, या इतनी ज्यादा अनलकी कि इनको तीनों का सामना करना पड़ा। आजकल सभी लोग सोने के लिए पिलो का यूज करते हैं और कई डिफरेंट और अजीब टाइप के पिलो का हम यूज करते हैं। पर हाल ही में एक इजिप्शियन टोम में से एक नेक सपोर्टर मिला और भी कई ऐसे प्रूफ्स जो ये बताते हैं कि इजिप्शियन में जो बहुत पैसे वाले लोग होते थे, ये जो किंग क्वीन होते थे, वो सोने के लिए पिलो का यूज नहीं करते थे, उसकी जगह वो नेक सपोर्टर का यूज करते थे। अगर आप नाक और आंखों को बंद करके एप्पल, पोटैटो और ऑनियन को खाओगे तो तीनों का टेस्ट बिल्कुल सेम आएगा, लाइक एकदम सेम टू सेम। और कुछ एक्सपर्ट्स का कहना है कि हाँ ये सच है, वही कुछ एक्सपर्ट्स कहते हैं कि नहीं भाई ये गलत है। तो आप खुद एक्सपेरिमेंट करके देख सकते हो। कई लोगों को डर लगता है कि बड़ी सॉफ्टवेयर कंपनी उनके फोन से डेटा तो नहीं चुरा रही। तो आप इस लिस्ट को देख सकते हो। आप देख सकते हो कि किस कंपनी के पास आपकी कौन सी कौन सी पर्सनल इन्फॉर्मेशन मौजूद है, नाम से लेकर काम तक, यहाँ तक कि आपका रिलेशनशिप स्टेटस भी फेसबुक के पास मौजूद होता है।
ये देखो, ये बॉर्डर है यूनाइटेड स्टेट्स की और कनाडा की। इन दोनों कंट्री के बीच काफी अच्छी दोस्ती है, जैसे कि नेपाल और इंडिया की, जिसकी वजह से यहाँ पे आपको वीजा नहीं चाहिए होता है और आप बस एक पैर रख के इंटरनेशनल ट्रैवल करते हो। यहाँ के लोगों के लिए ये नॉर्मल है, जैसे कुछ लोग रहते कनाडा में है और काम अमेरिका में करते हैं। 70,000 से भी ज्यादा ब्रिटिश और अमेरिकन एक्टर्स ने हैरी पॉटर रोल के लिए ऑडिशन दिया था। उसमें कई अच्छे अच्छे एक्टर भी थे, लेकिन डैनियल को इस रोल के लिए इसलिए लिया गया क्योंकि शो के राइटर ने हैरी का इमेजिनेशन किया था और डैनियल रैडक्लिफ बिल्कुल वैसे ही दिखते थे। दुनिया की जो सबसे फास्टेस्ट नेटवर्क की स्पीड है वो पूरी नेटफ्लिक्स के सर्वर को बस कुछ सेकंड्स में डाउनलोड कर सकती है। लिटरली सेकंड्स के अंदर सारी की सारी नेटफ्लिक्स की वेब सीरीज डाउनलोड हो जाएगी। और इस स्पीड को जापान के कुछ साइंटिस्ट ने हासिल किया था, जो है 319 टेराबाइट्स पर सेकंड की। थॉमस एडिसन का ये फैक्ट बहुत कम लोगों को पता है। दरअसल इनकी दो वाइफ थी, जिसमें से सेकंड वाइफ को इन्होंने मॉर्स कोड सिखाया था। मॉर्स कोड में दो लोगों का इन्वॉल्वमेंट होता है और फैमिली के बीच ये दोनों मॉर्स कोड में बात करते थे, जैसे कि एक दूसरे से शोल्डर पे हैंड टैप करके, ताकि इन दोनों के बीच कोई भी बात हो वो किसी और को पता ना चल पाए।
Amazing!
Einstein, इनका नाम आप ना जानते हो ऐसा तो हो ही नहीं सकता, क्योंकि ये थे ही इतने स्मार्ट। पर क्या आपको पता है आइंस्टाइन का ब्रेन नॉर्मल से बड़ा था? हाँ, आपने सही सुना। कनाडा के रिसर्च इंस्टीट्यूट में ये पता लगा है कि आइंस्टाइन का दिमाग ज्यादा बड़ा था, करीब 15% ज्यादा बड़ा नॉर्मल लोगों के ब्रेन से। कुछ लोग ये भी मानते हैं कि आइंस्टाइन के ब्रेन को बाहर रखने की वजह से वो बड़ा हो गया था। आपने स्प्लिट पर्सनालिटी नाम की बीमारी के बारे में तो सुना ही होगा, जो पिक्चर्स में कई बार दिखाई जाती है। पर क्या आपको पता है कि जिस व्यक्ति को 5 से ज्यादा लैंग्वेजेस आते हैं उसे काफी ज्यादा हाई चांस होता है अनकॉन्शियसली पर्सनालिटी चेंज करने का, जब भी वो दूसरे किसी लैंग्वेज में बात करता है।
Amazing!
Disneyland में एक बहुत अच्छा रूल है कि आप किसी भी डिज्नी कैरेक्टर से एक वेकअप कॉल मांग सकते हो। मतलब अगर आपको लाइफ का वेकअप कॉल चाहिए या अगर आपको कुछ चीज के बारे में अलार्म सेट करना है तो कोई भी डिज्नी कैरेक्टर जो वहाँ खड़ा होगा उसे आप सेट करवा सकते हो। दरअसल ये हमेशा अपने साथ एक फोन लेके घूमते हैं जो कि उनके ऑफिस तक जाता है और जिस भी कैरेक्टर से आप फोन मांगते हो आपको जवाब उसी कैरेक्टर की आवाज में मिलता है। वैज्ञानिक अब रात को चमकने वाले पेड़ बना रहे हैं या फिर किसी तरीके से पेड़ को रात में चमकाने लायक बनाया जा रहा है ताकि वो स्ट्रीट लाइट को रिप्लेस कर सके। ये पेड़ बिल्कुल नॉर्मल पेड़ जैसे हैं, लेकिन ये रात को चमकेगा और रोशनी निकालेगा ताकि एनवायरनमेंट के लिए भी अच्छा हो और रोशनी भी मिल जाए। किसी लायन या टाइगर की दहाड़ जो होती है वो एक म्यूजिक कॉन्सर्ट से भी ज्यादा जोरदार होती है। इनकी दहाड़ को 114 डेसिबल तक रिकॉर्ड किया गया है। और अगर आपको नहीं पता कि ये कितनी जोर की आवाज है तो हम आपको बता दें कि एवरेज म्यूजिक कॉन्सर्ट में इतनी ही जोर की आवाज आ रही होती है।
इलॉन मस्क की एक बहुत ही वियर्ड सी आदत है। दरअसल वो हर 6 महीने में अपना फोन चेंज करते हैं। भले ही वो सेम टू सेम फोन लेते हैं, पर फिर भी वो हर 6 महीने में अपना फोन चेंज करते हैं। और कई लोगों को लगता है ये ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि इन्हें डेटा सिक्योरिटी का बहुत बड़ा डर है, पर इन्होंने इस चीज के बारे में पब्लिकली कभी भी बात नहीं की।
Amazing!
इंसानों के लिए अब नेल पेंट करने के लिए एक मशीन बन गई है। यहाँ देखिए, ये मशीन आपके नेल पर जो डिजाइन चाहे वो प्रिंट कर देती है। आपको यहाँ खूब सारे डिजाइन के ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, और इसकी एक्यूरेसी भी बहुत तगड़ी होती है। जो एंशिएंट रोम हुआ करता था वो कुछ ऐसा दिखता था। भाई बस इस चीज का मिनिएचर बनाने में रिसर्चर्स को 38 साल लग गए और इतनी रिसर्च करने के बाद ये एंशिएंट रोम का बस रेप्लिका बना पाए। ये आज के बिल्कुल किसी मॉडर्न सिटी की तरह लगता है, लेकिन ये कई साल पुराना एंशिएंट रोम सिविलाइजेशन है। सोचिए वैज्ञानिकों को रेप्लिका बनाने में 38 साल लग गए, तो इसे एक्चुअली में बनाने में कितना ज्यादा समय लगा होगा, वो भी इतने साल पहले।